नजीर और धर्विंदर प्रदान नजीर की सलाती धर्विंदर प्रदान मिष्टेक जोड़का आते 15 लोग आते घर पर हम चार पांच भेना हैं और पापा हमारे विकलाना वो मुझा भी बोल नहीं पाते हैं और लड़कियों को देखके और केले मार पीट करका और नजीर के सारे घर के थे और सब लोग मार पीट करके और वहार मतलब मार पीट करका वो चले गए ते घर से प्रदान जी का क्या होता है कि मतलब आप उसमें समझोता करते हैं तो प्रदान जी ने खुद वह मिलके और प्रदान जी को थोड़ बता हमारे पापा के चोट लगी थी लठी उनकी खुल गई थी खुल निकला था पाप हमारे बॉन नहीं पाते पाप हमारे मजबूर थे विकलाम थे तो पापा क्या जरूरी थी हम जो मानने की इनने एकेले देखके लड़कियां देखके और कहा आता है इनने हमारे घर पर चड़ाई करिए पिर्दान जी ने मिस्टेल जोड़ी थी पैदान जी का तो यह मतलब होता है समझाना कि आप उसमें समझाए नजीर और सर्ताज अनीस राहुल सभी लोग थे लगुक 15 लोग थे दो दो अन्होंने जो ठीमना आते तो उन्हें घट खड़ाया तो गट हमने खोल आता तो धर्मान जीर तो लोग आमधाप के लिए सब लाट ही लें कर दट गय भाटने के लिए और पापा हमारे मतलब बिकलान थे और विकलान थे और उनकी आंग जो मतलब लगड़ी थी इ च्पाप हमारे बोल नहीं पाते थे तो इनकी आप मतलब छोटा था तो दर्मिन्दा प्रदान सबी लोग ने देखके कि कोई नई और जैए बोटों की सलाथी क्योंकि हमने बोट किसी मलब दूसरे को दिये ते प्रदान के लिए इनने बोटी सला थी इनी ने यह मलब इनकी राज थी इसलिए उनों आके और हमारे मार पीट करा है हम गरीब लोग है इसलिए लाटी तो ने हाथ रोका था उनका फैक्चर हो गया लाटी ने उनके हाथी पर बढ़ी थी तब प्याटी हो गया तो उनका हाथ प्रफटान की उससे सब बदमास लोग साम आये हैं और इन्हों नोगों ने समने घर में आकर उसके हमला करा जबान जबान लड़कियों पर भाहिया पर मारे बहुत आई हैं पर इन्हों है रर्मी दल के साम परिज़ेन टांकर जाहिया रखिवरे अधरन नहीं परण वेज पंद्राइन एकरी कि यहां पर चोड़ लगी लडाई होई जब हुआ है जो खूने लगा हुआ साइट पर है जब हो खूने लगा लगा हुआ है